Welcome to easyscience. शुरू करते हैं class7 के science का chapter 18 वेस्ट वाटर स्टोरी। इस चैप्टर में आज हम पढ़ेंगे टॉपिक sewage. sewage क्या होता है, ये एक क्वेश्चन भी है, पीछे एक्सरसाइज में दिया हुआ है। sewage क्या है? एक्चुअली ये वेस्ट वाटर है, वो वाटर जिसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ मिली हुई हैं। कुछ इम्प्योरिटीज़ ऐसी हैं जो डिज़ोल्व हो जाती हैं और कुछ ऐसी होती हैं जो डिज़ोल्व नहीं होती हैं, सस्पेंडेड होती हैं। मतलब वाटर प्लस इम्प्योरिटीज़ दोनों मिल करके बनाती हैं sewage. ये वेस्ट वाटर आते कहाँ कहाँ से हैं? ये हमारे घरों से, कुछ तो घरों से आते हैं जिनमें हम जब कपड़े वॉश करते हैं, हम अपने बर्तन धोते हैं तो उसमें डिटर्जेंट होता है, ठीक है, और नहाना या कुकिंग का काम होता है। साथ में टॉयलेट का जो वेस्ट निकलता है, चाहे वो यूरिन हो या ह्यूमन फीकेस हो, ये सारे होम से निकलते हैं, ठीक है। तो घर से निकलने वाला भी जो वेस्ट वाटर होता है वो भी sewage है। कुछ इंडस्ट्रीज़ से निकलता है, इंडस्ट्रीज़ में जैसे जहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग तरह के हार्मफुल केमिकल्स होते हैं तो वो भी वाटर के साथ इंडस्ट्रीज़ से बाहर निकलते हैं। हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल से निकलने वाले वेस्ट वाटर जिसमें बहुत तरीके के यूज्ड मेडिसिन्स और पेशेंट्स के जो, अ, वेस्ट होते हैं वो भी उसमें डिसॉल्व होते हैं, यानी कि बहुत तरह के बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरिया वगैरह इसमें मिले होते हैं। ये भी वेस्ट वाटर निकालता है हॉस्पिटल से भी। रेन वाटर जो छतों पर या सड़कों पे बहता है, जिसमें वहाँ का डस्ट, वहाँ की गंदगी, वो सारे डिसॉल्व रहते हैं। तो इन, इन जगहों से जो निकलने वाला वेस्ट वाटर है वो सब sewage है। तो sewage क्या हो गया? Sewage is a liquid waste. ये वेस्ट है पर कैसा है? ये लिक्विड वेस्ट है क्योंकि ये वाटर में डिसॉल्व है और ये नालियों के थ्रू, घरों से, इंडस्ट्रीज से, पाइप के थ्रू, हॉस्पिटल से या रेन वाटर रोड के थ्रू, छतों से, ऐसे जो ये डिसॉल्व होके पानी के साथ जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो बहती हैं, वो क्या होती हैं? sewage होती हैं। अलग-अलग जगहों से अलग-अलग तरीके के sewage निकलते हैं। जैसे होम से जो sewage निकलता है उसमें मेनली क्या होता है, सब्जियों के छिलके या फिर डिटर्जेंट, सोप, शैम्पू एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें होती हैं जिसे हम बोलते हैं सलेज वाटर या सलेज sewage. टॉयलेट से निकलने वाले जो sewage होता है उसे हम बोलते हैं फाउल वेस्ट या फाउल sewage कह सकते हैं। तीसरा होता है ट्रेड वेस्ट, जो इंडस्ट्रीज से, फैक्ट्रीज वगैरह से निकलता है या कॉमर्शियल कोई भी जगह है वहाँ से निकलने वाला sewage होता है ट्रेड वेस्ट। तो ये हो गए three types of sewage. Sewage is a combination of different types of impurities. इसमें ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़, इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़, कुछ न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, बैक्टीरिया और अदर माइक्रोब्स भी होते हैं।
ऑर्गेनिक में जैसे यूरिया जो मेनली यूरिन और कुछ पेस्टिसाइड्स, ह्यूमन के जो फीकेस होते हैं या एनिमल के जो वेस्ट होते हैं, ये सारे आते हैं ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ में। इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ में मेनली जो फैक्ट्री से निकलते हैं नाइट्रेट्स, मेटल्स, फिर आते हैं न्यूट्रिएंट्स जो नाइट्रोजन और फॉस्फोरस, ये क्या होते हैं, ये न्यूट्रिएंट होते हैं। बैक्टीरिया होते हैं, बीमारी फैलाने वाले बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जैसे Salmonella paratyphi, Vibrio cholera. Salmonella paratyphi, ये इससे क्या होता है, इससे टाइफाइड होता है। टाइफाइड होता है तो वो किससे होता है, वो अगर क्लीन वाटर नहीं पिया तो पानी से ये फैलता है टाइफाइड। और कॉलरा, कॉलरा भी एक ऐसी बीमारी है जो गंदे पानी से होती है, तो इनके बैक्टीरिया भी मिले होते हैं sewage में। कुछ माइक्रोब्स जैसे कि प्रोटोजोवन, ये भी बीमारी फैलाने वाले माइक्रोब्स होते हैं। तो sewage में इस तरह की हार्मफुल इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट होती हैं और ये जो sewage हमारे घरों से, फैक्ट्रीज से और हॉस्पिटल से नालियों के थ्रू या पाइप्स के थ्रू कहाँ मिलता है जा कर के, रिवर में या सी में। अगर ये अनट्रीटेड वाटर, वेस्ट वाटर जिसमें इतनी सारी इम्प्योरिटीज़ हैं, ये बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरियाज हैं, माइक्रोब्स हैं, ये डायरेक्ट अगर रिवर या सी में पहुंच जाते हैं, इनको हम ट्रीट नहीं करते हैं और डायरेक्ट ये पहुंच जाते हैं, तो क्या होगा, उससे क्या होगा, ये बीमारियां फिर फैलेंगी क्योंकि ये सी के वाटर को या रिवर के वाटर को भी गंदा कर देंगी उसके साथ मिक्स होकर के। तो इसलिए ऐसे वाटर को किसी भी वाटर रिजर्वर से मिक्स होने से पहले ट्रीट किया जाता है, इनको क्लीन किया जाना बहुत ज़रूरी है। आपके चैप्टर में क्वेश्चन नंबर 2 दिया हुआ है जिसमें क्वेश्चन है what is sewage and explain why it is harmful to discharge untreated sewage into rivers और सीज। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे sewage इज लिक्विड वेस्ट, ये हमने समझ लिया, एंड इफ अनट्रीटेड वाटर और sewage is discharged into rivers or seas, then the water in the rivers would also get contaminated, यानी कि वो भी गंदा हो जाएगा, उसमें भी बैक्टीरिया वगैरह आ जाएंगे। And if this contaminated water is used for drinking, और अगर इस गंदे पानी को, इस इन्फेक्शियस वाटर को पी लिया किसी ने, then it can cause diseases such as cholera, typhoid and dysentery etcetera, क्योंकि ये सारी बीमारी फैलाने वाले सारे बैक्टीरिया और माइक्रोब्स इसमें प्रेजेंट होते हैं।